Hello friends, my dear students, this is Satyam Dubey and today I am going to discuss very important topic percentage, which is soul of math. जी हाँ, आइए शुरू करते हैं percentage. percentage का मतलब होता है गाइस कि पर मीन्स प्रति, सेंट मीन्स हंड्रेड, और हंड्रेड ही हमारा क्या है, बेस वैल्यू है। इसी से हम पूरे percentage को सॉल्व करेंगे। इसका सिंबल की अगर बात करते हैं तो ये सिंबल होता है। इस सिंबल का मतलब क्या है कि अगर किसी वैल्यू के साथ में ये सिंबल लगा हुआ है तो उसको अगर हमें चेंज करना है या इसको हटाना है तो इसको हटाने के लिए हम इसका रिप्लेस कराएंगे किससे, हंड्रेड से। ओके, जैसा कि मान लीजिए कि दिया गया है फ्रैक्शन फॉर्म कन्वर्ट करना, percentage टू फ्रैक्शन, जैसे बीस percentage है। अभी मैं एकदम बेसिक दे रहा हूँ, बेसिक समझिए, उसके बाद आने वाले वीडियोस में आपको हाई लेवल के क्वेश्चन भी मिलेंगे जो है, वो भी मैं ट्रिक से पढ़ाऊँगा। पूरी मैथ जो कि होगी आपको ट्रिक से ही चलेगी जो है। ओके, तो बीस percent अगर वो दिया जाए कि फ्रैक्शन का कन्वर्ट करिए, तो जिनको आता है बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं आता वह सीख जाएंगे। कुछ नहीं करना है, बीस आपने लिखा दिया गया है और यहाँ पे ये सिंबल लगा हुआ है, इसके आप क्या करिए अपॉन करके हंड्रेड, मैंने पहले बताया कि इसको रिप्लेस किससे कराते हैं, हंड्रेड से। अब आप इसको काट दीजिए, जैसे आप काटते हैं जीरो से जीरो गया, टू वन जा टू, टू फाइव से टेन, और आ गया आपका क्या आया वन अपॉन फाइव आपका फ्रैक्शन फॉर्म, मतलब एक बटे पाँच इसका आंसर हो गया। अच्छा, अगर यही वापस से अगर ये दिया जाए कि एक बटे पाँच को मतलब फ्रैक्शन फॉर्म में इसको आप percentage में कन्वर्ट करें तो कैसे होगा, फिर वही कोई दिक्कत नहीं है। एक बटे पाँच हमारे वैल्यू दिया गया है, मतलब एक बटे पाँच है। आप क्या करें, इंटू हंड्रेड, इंटू हंड्रेड काट दीजिए, पाँच दूनी दस, जीरो, मतलब कितना आ गया, बीस percentage आ गया। ओके, यहाँ तक तो आप समझ गए। अब आइए हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। जैसा कि पहला टाइप है बीस का दस percent या चार सौ का पचहत्तर percent निकालना हमें। इस तरह क्वेश्चन बेसिक पूछे जाते हैं और बहुत आसान है, करना कुछ नहीं है। दिया है बीस का, हम्म, तो बीस का का मतलब इंटू इंटू उसके बाद दस है तो दस, और percentage हटाने के लिए अपॉन क्या करना होगा, जी हाँ हंड्रेड। बस अगर ये आप समझ गए, फिर से बता रहा हूँ एकदम इजी समझिए, ट्वेंटी का है तो इंटू टेन, टेन percentage को हटाने के लिए हंड्रेड का डिवीज़न करना होगा। बस अब सिंपल काट दीजिए जो है, जीरो से जीरो गया, दस दूना बीस कट गया। अब देखिए कितना आ गया इसका, दो percent आ गया आंसर। ठीक है, बहुत आराम से बताया, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, उसमें अगर नहीं तो इसमें समझिए क्या करना है। चार सौ का पचहत्तर percent, फिर वही चार सौ का मतलब गुणा पचहत्तर percentage को हटाने के लिए अपॉन हंड्रेड, बस काट दीजिए, दो जीरो से दो जीरो काट दिए जो है, और पचहत्तर चौका अगर होता है आपको कितना, तीन सौ, हो गया आंसर। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब हम लोग टाइप टू देखते हैं क्या है। जैसे दिया गया अट्ठारह कॉमा नब्बे का कितना प्रतिशत है या पचास का कितना प्रतिशत चालीस होगा। ठीक है, तो कुछ नहीं करना है, बस किसके रिगार्डिंग में बोल रहा है बस ये ध्यान दे। तो नब्बे का मतलब नब्बे का पूछ रहा है कि कितना percent, ठीक है, तो बस ठीक है, जिसके रिगार्डिंग में बोलेगा उसको हमें क्या करना है, बटे में ले आ देना है। ठीक है, कैसे, नब्बे के रिगार्डिंग की बात कर रहा है तो बटे में इसको ले आइए नब्बे, ठीक है, और जिसके जो नंबर पूछा जैसे ये है तो बचा क्या अठारह, अठारह, ठीक है, और percentage पूछा है कि कितना percent इंटू हंड्रेड कर दीजिए। फिर से बता रहा हूँ, इस तरह के प्रश्नों में जिसके रिगार्डिंग बात करें तो नब्बे का कितना प्रतिशत अठारह होगा पूछ रहा है, तो नब्बे का अपॉन ले नब्बे ऊपर रहेगा अठारह, percentage का क्या होता है बेस percentage हंड्रेड पर, ठीक है, हंड्रेड, इसको आप सिंपली आप काट सकते हैं, जैसे काटते हैं काट दीजिए, जीरो से जीरो काट दीजिए जो है, नौ दूना अट्ठारह, दस दूना बीस percentage. ओके, आई होप समझ पा रहे हैं आप लोग। पचास का कितना percent चालीस होगा, किसके रिगार्डिंग थे, पचास के, ठीक है, तो देखिए उसको अपॉन ले आइए, पचास क्या चालीस, तो ऊपर होगा चालीस इंटू हंड्रेड, ठीक है। अब इसको नॉर्मल आप काट दीजिए, पचास दूना सौ, चालीस दूना अस्सी, ओके आंसर, ठीक है, समझ पा रहे हैं आप लोग जो है। आइए नेक्स्ट टाइप थ्री है कम या अधिक। अगर क्वेश्चन में ऐसे बोलता है कम या अधिक, जैसे साठ चालीस से कितना percent अधिक है या साठ अस्सी से कितना percent कम है, तो कुछ नहीं करना, जैसे मैंने बताया कि जिसके रिगार्डिंग में बात हो और कम अधिक बात करा तो इसका मतलब डिफरेंस, उन दो नंबरों का डिफरेंस, बस यही आपको ध्यान देना होगा और कुछ नहीं। कैसे, आइए देखते हैं। जैसे दिया है साठ चालीस से, तो किसके है रिगार्डिंग में, चालीस के रिगार्डिंग में, तो इसको कहाँ आप ले आएंगे, बटे में, जी हाँ, जैसा कभी मैंने पहले बताया था आपको। बस उसके बाद क्या करना, इन दोनों नंबरों का डिफरेंस कितना है, तो साठ चालीस बीस का डिफरेंस ऊपर लिखा है बीस इंटू percentage आप हंड्रेड यूज़ करेंगे ही करेंगे। बस अब इसको काट दीजिए जो है नॉर्मल, आप जैसे भी काटते हैं कैसे भी काट सकते हैं, जीरो से जीरो काट दिया जो है, हम्म, और दो एक का दो, दो दूनी चार काट दिया, और दो से इसको काट दिया आपने पचास, ठीक, ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। उसके बाद अब ये है जैसे साठ अस्सी से कितना percent है, किसके रिगार्डिंग है, अस्सी के रिगार्डिंग में, तो बस इसको आप बटे अस्सी को नीचे ले आएंगे, जिसके रिगार्डिंग हो वो बटे में आ जाता है। उसके बाद इन दोनों नंबरों का डिफरेंस, साठ अस्सी का डिफरेंस कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, बीस। उसके बाद इंटू हंड्रेड, percentage हंड्रेड दिखाएंगे। उसके बाद तो काट दीजिए सीधा सीधा, जीरो जीरो, दो एक का दो, दो चौका आठ, काट दीजिए, पच्चीस percentage आंसर। तो ये हमारा आ गया आंसर। I hope आपको समझ में आया होगा जो मैंने बहुत ही आराम से बेसिक बताने की कोशिश की हो। अगर अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe और कमेंट करना ना भूलें कि आपको मेरा लेक्चर कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.